बिस्मिल्लारमानिर्रहीम, अस्सलामुलेकुम विवर्ज आज आपके साथ एक बहुती डिफरेंट स्टाइल की वीडियो के साथ हाजिर हुई हूई हूँ, मैं अपनी एक सब्सक्राइबर फर्वा की बहुत ज्यादा डिमांड के उपर, बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट के उ इसके बाद आजाते हैं हम सेकंड ग्रेवी के उपर, जिसके अंदर हम प्याज और टिमाटर का बेस बनाते हैं, और इसके अंदर हम कुटे हुए मसाले या खड़े मसाले इस्तमाल करते हैं, तो इसके अंदर जितनी प्याज होती है उसके HALF P operate तरीमाटर बनाकरे के इस्तमाल करते हैं, उनमें लैसा नद्रक का पेस्ट, हल्दी, साबुच जीरा, नमक और कुटी लाल मिर्श ये बेसिक मसाले और कभी-कभी इस ग्रेवी के अंदर हम दही का इस्तमाल भी करते हैं जैसे कि कभी-कभार हम बहुत अच्छी ग्रेवी वाली जो कड़ाई बनाते उसमें भी हम दही का इस्तमाल करते हैं इसके अंदर एक डिश आपको इससे भी बनानी सिखाऊंगी इस ग्रेवी से तो अब हम आ गए हैं अपनी थर्ड ग्रेवी की तरफ ये थर्ड ग्रेवी जो है हमारी ये है वाइट ग्रेवी काफी सारे इंग्रेडियंट्स ऐसे हैं जिनें आल्टरनेट करके आप वाइट ग्रेवी बना सकते हैं ज्यादा तर इसकी बेस जो होती है वो होती है अनियन और दही के उपर तिल इसकी जगा मैलन सीड भी लिए जा सकते हैं वो मेरे पास इस वक नहीं है इसलिए मैं आपको नहीं दिखा रही काजू, बदाम, खोपरा ये तमाम चीजें इस वाइट ग्रेवी के अंदर हम गाड़े पन के लिए इस्तेमाल करते हैं साथ ही इसके अंदर जो मसाले हम इस्तेमाल करते हैं ज्यादा तर उसमें लहसन अद्रक का पेस्ट, नमक, दखनी मिर्चे और जीरा पाउडर इसके इलावा इसके अंदर चूंके दखनी मिर्चों का इस्तमाल होता है या कभी कबार काली मिर्चों का इस्तमाल भी होता है तो इसमें हम तेजी के लिए हरी मिर्चों का इस्तमाल करते हैं पेस्ट बनाके और कभी कभी इस रेसिपी के अंदर इस ग्रेवी की रेसिपी में तो यह वाइट ग्रेवी है, इसके अंदर आप कोई दो इंग्रीडियन्ट भी साथ मिला सकते हैं, जैसे काजू बदाम दोनों ले सकते हैं, यानि वो चीज जो आपके पास अवेलेबल है या जिस चीज का जायका आपको पसंद है, आप वो चीज इसके अंदर इसके अंदर तो यह हमारी तीसरी ग्रेवी हो गई, इससे भी हम आपको एक डिश बनाना सिखाएंगे, तो उमीद है कि यह तमाम ग्रेवी जो है, यह आपको समझाई होंगी और इससे आप काफी ज्यादा फाइदा उठाएंगे, इसके लावा भी बेताहाशा इंग्रीडियन्ट्स हैं जो के अलग-अलग recipes के हिसाब से इन में तबदील किये जाते हैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ basic बता रही हूँ, तो next videos जो हैं उसके अंदर इन ही एक एक gravy से एक एक डिश में आपको बनानी सिखाऊंगी, तो इंशाला उसको भी आप वेट कीजे और उसके उपर भी अपने comments दीजेगा मुझे, अगर आपको मेरी videos अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए और video के नीचे like का button प्रेस कीजिए, इसके लावा मेरा facebook page है, उसे देख लीजिए, वहाँ काफे written recipes हैं, अपने comments में अपने suggestions और अपनी views मुझे share करते रहा कीजिए, मुझे अपनी झाल